जय श्री कृष्ण। अगला जो क्वेश्चन है वो है सूत्र परावर्त्य से भाग कीजिए। तो जो परावर्त्य से भाग है वो सेम निखिलम से भाग की तरह ही है। निखिलम के अंदर तो सिर्फ विचलन आता था और इस परावर्त्य के अंदर परिवर्तित अंक आएगा। तो यहाँ पे विचलन भी निकालना और परिवर्तित अंक निकालना है। तो यहाँ पे निखिलम की तरह ही आधार है वो भाजक को देख के लेना है। तो यहाँ भाजक 103 है, तो 103 के लिए जो आधार है वो हो जाएगा 100, आधार हो गया 100। अब यहाँ पे जो विचलन है वो निखिलम में जैसे आपने वर्क किया था तो उसके अंदर विचलन निकालते थे आप, उसी प्रोसेस से यहाँ विचलन निकालना है। अगर आधार से भाजक बड़ा है तो विचलन प्लस का, अगर आधार से जो भाजक है वो छोटा है तो विचलन नेगेटिव आएगा। तो आधार 100 है और भाजक 103 है, तो यहाँ विचलन है वो 0.3, क्योंकि निखिलम में भी अपन ऐसे किया था कि आधार में अगर 2 0 है तो विचलन भी 2 अंकों का होना चाहिए, तो विचलन है वो 0.3। इसके बाद आपको परिवर्तित अंक निकालने हैं। परिवर्तित अंक, ये जो विचलन है ये प्लस का है तो परिवर्तित अंक है वो इसका चिन्ह बदल जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस का। तो जीरो पे माइनस लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जीरो न माइनस का होता है न प्लस का, न्यूट्रल होता है। तो इस तीन के ऊपर ये माइनस का चिन्ह लगा दिया। अब सेम निखिलम की तरह ही लिखना है इसको, इसमें भी तीन कॉलम बनाएंगे। पहले वाले कॉलम के अंदर आपको आधार लिखना है, आधार है 100, भाजक, भाजक 103, इसके बाद में विचलन, विचलन है वो प्लस का, और परिवर्तित अंक, परिवर्तित अंक है 0.3, ये माइनस का है। तो इस परिवर्तित अंक से गुणा करना है। अब यहाँ तीसरे कॉलम में कितने अंक उतारने हैं वो आधार में, आधार में यहाँ पे 2 0 है, तो तीसरे कॉलम के अंदर इस भाज्य से लास्ट वाले 2 अंक, तो 2 अंक 54 यहाँ पे, बाकी जो 2 अंक बच गए हैं ये 11, ये बीच वाले कॉलम में थोड़ा गैप से उतार देंगे। अब सबसे पहले जैसे निखिलम में करते हैं सेम वो का वो प्रोसेस है, एक है वो एरो लगा के नीचे उतार देंगे, इस एक का गुणा पहले जीरो से करेंगे तो जीरो से करेंगे तो इस एरो के नेक्स्ट वाले अंक के नीचे लिखेंगे, एक का गुणा जीरो से करेंगे तो ये जीरो, एक का गुणा माइनस तीन से करेंगे तो ये तीन माइनस का। अब जो आगे कैलकुलेशन है वो एक और जीरो की करेंगे, एक में जीरो जोड़ेंगे तो ये एक हो जाएगा, एक का गुणा वापिस जीरो और माइनस तीन से करना है, एक का गुणा जीरो से करेंगे तो जो जीरो है वो इस एरो के नेक्स्ट लिखना शुरू करेंगे, एक का गुणा माइनस तीन से करेंगे तो ये माइनस का तीन। अब जो तीसरे कॉलम में जो संख्या उसकी कैलकुलेशन कर लेंगे, चार में से तीन माइनस होगा तो ये एक हो जाएगा, पाँच में से तीन माइनस होगा तो ये दो हो गया, तो ये ग्यारह है, ये तो हो गया भागफल और ये हो गया शेषफल। इसमें भी निखिलम की तरह ही भाग जैसे करते हैं तो जो शेषफल है वो भाजक से छोटा होना चाहिए। तो यहाँ जो इक्कीस है वो एक सौ तीन से छोटा है, तो ये फाइनल आंसर है इसका ग्यारह भागफल और इक्कीस शेषफल। इसको आप यहाँ साइड में भी लिख सकते हो। अब अगला क्वेश्चन है वो तेरह सौ अट्ठावन में एक सौ तेरह से भाग देना है, तो एक सौ तेरह के लिए जो आधार होगा वो हो जाएगा सौ, तो आधार है सौ, विचलन विचलन है वो सौ से संख्या बड़ी है तो विचलन आ गया प्लस का तेरह, और परिवर्तित अंक परिवर्तित अंक तेरह प्लस का है तो ये तेरह माइनस का होगा, तो एक और तीन दोनों पे ये माइनस का साइन। तो यहाँ पे परिवर्तित अंक क्यों निकालना है, क्योंकि सूत्र का नाम है परावर्त्य से करना है, तो परावर्त्य के अंदर जो अंक है वो परिवर्तित हो जाएंगे। तो ये तेरह है, ये माइनस का हो गया। अब इसको लिखते टाइम सेम उसी प्रोसेस से तीन कॉलम बनाएंगे। पहले वाले कॉलम में आधार सौ, भाजक एक सौ तेरह, विचलन तेरह प्लस का और परिवर्तित अंक ये तेरह माइनस का। अब तीसरे कॉलम में आधार में दो जीरो है तो तीसरे कॉलम में भाज्य से दो अंक लिख देंगे अट्ठावन, और बाकी जो दो बचे हुए अंक तेरह ये बीच वाले कॉलम में गैप से लिख देंगे। अब सबसे पहले इस एक को एरो लगा के नीचे उतारेंगे। अब इस एक का गुणा परिवर्तित अंक से करेंगे तो पहले एक माइनस से करेंगे फिर माइनस तीन से करेंगे। एक का गुणा माइनस एक से करेंगे तो ये एक माइनस का, एक का गुणा माइनस तीन से करेंगे तो ये तीन माइनस का। अब कैलकुलेशन करेंगे, तीन में से ये एक घटाना है क्योंकि माइनस का है तो तीन में से एक घटाएंगे तो ये दो। अब दो का गुणा करेंगे परिवर्तित अंक से, दो का गुणा माइनस एक से किया तो ये माइनस का दो, दो का गुणा तीन से किया तो ये छः माइनस का। अब तीसरे कॉलम में जो संख्या उनकी कैलकुलेशन कर लेंगे। आठ में से छः घटेगा तो ये दो, पाँच में से ये तीन और दो दोनों माइनस के पाँच हो गए तो ये जीरो, तो ये बारह आ गया यहाँ पे भागफल।
और दो आ गया शेषफल। तो शेषफल है ये भाजक से छोटा है, तो ये इसका फाइनल आंसर बारह भागफल और दो शेषफल। अब अगला क्वेश्चन चौदह सौ बत्तीस में अट्ठासी का भाग देना है, तो अट्ठासी के लिए भी आधार है वो सौ होगा, आधार सौ। अब विचलन, विचलन जो अट्ठासी है वो आधार सौ से छोटा है, इसलिए जो विचलन है वो आएगा माइनस का बारह। तो परिवर्तित अंक है वो इस विचलन का चिन्ह चेंज हो जाएगा, तो परिवर्तित अंक ये बारह है वो प्लस का हो गया। अब लिखते टाइम सेम उसी तरह तीन कॉलम, पहले वाले कॉलम में आधार है सौ, भाजक अट्ठासी, विचलन माइनस का बारह और परिवर्तित अंक ये बारह प्लस का। अब इस बारह से गुणा करना है अपने को। तीसरे कॉलम में आधार सौ में दो जीरो है तो तीसरे कॉलम में बत्तीस आएगा, बीच वाले कॉलम में बाकी दो अंक जो बचे हुए हैं चौदह। अब सबसे पहले इस एक को लगाएंगे, एरो लगा के नीचे उतारेंगे, एक एक का गुणा करेंगे बारह से, तो एक का गुणा पहले एक से करेंगे, एक से करेंगे तो ये चार के नीचे लिखेंगे, एक का गुणा दो से करेंगे तो ये तीन के नीचे लिखेंगे दो। अब जो कैलकुलेशन है वो एरो के नेक्स्ट जो डिजिट है उनकी करेंगे, चार और एक पाँच हो गया। अब इस पाँच का गुणा बारह से करना है तो पाँच का गुणा पहले एक से करेंगे तो एरो के नेक्स्ट डिजिट के आगे लिखना है, पाँच का गुणा एक से करेंगे तो पाँच, पाँच का गुणा दो से करेंगे तो ये दस। अब ये दस में दो जोड़ना है आपको यहाँ डायरेक्ट, तो दस और दो एक हासिल, पाँच और एक हासिल छः, दो आठ और तीन ग्यारह। अब जो एक सौ बारह है वो से बड़ा आ गया, तो जब शेषफल भाजक से आ रहा है तो इसको अपन रफ भाग कर लेंगे अलग, तो इसको फर्क इसको रफ फर्क में भाग किसका देना है, जो शेषफल बचा है आपका यहाँ पे उसमें भाजक से देना है। तो अट्ठासी का भाग है वो एक ही बार जाएगा, एक बार जाने पर यहाँ पे अट्ठासी लिख देंगे, एक सौ बारह में से अट्ठासी माइनस करेंगे तो ये बच जाएगा चौबीस। अब यहाँ जो भागफल एक आया है वो अपने पहले जो भागफल आया है उसमें जोड़ देंगे, और यहाँ जो कैलकुलेशन किया है एक सौ बारह में से अट्ठासी माइनस, तो यहाँ पे ये करके दिखाना है एक सौ बारह माइनस अट्ठासी। अब जो फाइनल आंसर बचेगा ये हो गया चौबीस, और पंद्रह में एक जोड़ेंगे तो ये सोलह, तो ये सोलह है, ये इसका भागफल आ गया, और ये चौबीस है, ये शेषफल हो गया। अगला क्वेश्चन चौदह हजार आठ सौ पिचासी में एक सौ तेईस का भाग देना है, तो एक सौ तेईस के लिए जो आधार होगा वो सौ, 123 है वो आधार से बड़ा है तो विचलन आएगा वो प्लस का आएगा तेईस, और परिवर्तित अंक परिवर्तित अंक है वो तेईस हो जाएगा माइनस का, तो दो और तीन दोनों पे माइनस का चिन्ह लगा देंगे। अब लिखने का प्रोसेस वही, तीन कॉलम बनाना है। अब आपको यहाँ एक चीज़ ये ध्यान रखनी है कि इस मिडल वाले में कितने अंक लिखे जाएँगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे इन दोनों लाइनों के बीच में गैप रखना है। तो यहाँ पे अपने जैसे तीन अंक लिखेंगे तो इसके अकॉर्डिंग ये गैप सही है। अब यहाँ जो पहले कॉलम के अंदर आधार आधार है सौ, भाजक एक सौ तेईस, विचलन प्लस का तेईस और परिवर्तित अंक ये तेईस माइनस का। तीसरे कॉलम के अंदर आधार सौ है तो लास्ट वाले दो अंक पिचासी, बाकी जो तीन अंक बच गए हैं एक सौ अड़तालीस, ये बीच वाले कॉलम में गैप से लिखेंगे। अब सबसे पहले यहाँ पे इस पहले अंक एक को नीचे उतारेंगे एरो लगा करके, एक का गुणा करेंगे माइनस दो से तो ये दो माइनस का ये चार के नीचे लिख देंगे, एक का गुणा माइनस तीन से करेंगे तो ये तीन माइनस का। अब यहाँ पे कैलकुलेशन एक ही डिजिट की करनी है, एरो के बाद सिर्फ जो एक ही कैलकुलेशन है इसे ही करनी है, आठ और माइनस तीन ये नहीं करनी है। तो चार में से दो माइनस होगा तो ये दो बच गया। अब इस दो का अगेन गुणा करेंगे अपन माइनस दो और माइनस तीन से, जो इस एरो के नेक्स्ट वाले जो अंक है उसके नीचे लिखेंगे। दो का गुणा माइनस दो से करेंगे तो ये हो जाएगा चार माइनस का, दो का गुणा तीन से करेंगे तो ये छः माइनस का। अब इसमें एक कैलकुलेशन और बच गई है, ये बीच वाले कॉलम में जब तक कैलकुलेशन है तब तक आपको यहाँ से परिवर्तित अंक से गुणा करना है। अब ये लास्ट कैलकुलेशन होगी, यहाँ पे चार और तीन ये सात माइनस का हो गया और ये आठ प्लस का है, तो आठ में से सात माइनस होगा तो ये एक। अब इस एक का गुणा माइनस दो से करेंगे तो इस एरो के नेक्स्ट अंकों के नीचे लिखेंगे, एक का गुणा माइनस दो से करेंगे तो ये दो माइनस का, एक का गुणा तीन से करेंगे तो ये तीन माइनस का। अब तीसरे कॉलम में जो संख्या है उनका कैलकुलेशन करना है, पाँच में से तीन है ये माइनस होगा तो ये बचेगा दो, और छः और दो आठ माइनस के, ये आठ प्लस के तो ये जीरो। तो यहाँ एक सौ इक्कीस है वो भागफल आ गया है और दो है वो शेषफल आ गया है। तो जो शेषफल है वो भाजक से छोटा है, इसलिए इसका फाइनल आंसर है एक सौ इक्कीस भागफल और दो फल है।
तो सभी विद्यार्थियों से निवेदन है कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और करें ताकि जो नई वीडियो है आपको अवेलेबल हो जाए। तो एग्ज़ाम में वो शायद जून लास्ट या जुलाई तक होने के चांसेस है। तो इतने में आपकी जो मेन मेन एक्सरसाइज है जो दसवीं में भी है जिनका एग्ज़ाम होना है उनके लिए वो एक्सरसाइज हो जाएगी। अगर एक महीना लगभग मिल जाता है हमें तो एक महीने में लगभग छः सात एक्सरसाइज है उसका अच्छी तरह से रिवीजन हो जाएगा। तो कृपया करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।